हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके A9 Education फैमिली में। और आज के इस वीडियो में सेवेंटी पीपीएससी के इस सीरीज़ में हम स्टार्ट करने वाले हैं औरंगजेब के बारे में। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और सिर्फ सेवेंटी पीपीएससी के लिए नहीं, हर एक एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। सो आज स्टार्ट करते हैं औरंगजेब के बारे में, जिसको आप जिंदा पीर के नाम से भी जानते हैं। औरंगजेब का पूरा नाम मुइनुद्दीन मोहम्मद औरंगजेब था और इसका जन्म 24 अक्टूबर 1618 ईस्वी को उज्जैन के पास दोहाद नामक स्थान पर हुआ था। तो जन्म कब हुआ था ये हमें याद रखना है और इसका पूरा नाम क्या है वो याद रखना है। 1633 ईस्वी में सुधाकर नामक हाथी को घायल करने के बाद शाहजहां ने उसे बहादुर की उपाधि दी थी और 1636 ईस्वी में औरंगजेब को शाहजहां ने पहली बार दक्कन का सूबेदार बनाया था, जहां वह 1644 ईस्वी तक रहा था। गोलकुंडा तथा बीजापुर की संधि जो औरंगजेब से रिलेटेड पूछा जाता है वो हम देखते हैं। 1632 ईस्वी में जब औरंगजेब दूसरी बार दक्षिण का सूबेदार बना तो उसने गोलकुंडा एवं बीजापुर संधि करने के लिए गोलकुंडा और बीजापुर को संधि करने के लिए बाध्य किया। शासक बनने के बाद उसने 1686 ईस्वी में 1686 ईस्वी में बीजापुर तथा सोलह सौ सतासी ईस्वी में गोलकुंडा पर मुगल सत्ता की स्थापना की और इसके बाद दारा शिकोह की हत्या जो है ये औरंगजेब ने अपने प्रबलतम उत्तराधिकारी प्रतिद्वंदी दारा शिकोह को देवराई के युद्ध में परास्त कर उसकी हत्या करवा डाली। औरंगजेब का राज्याभिषेक कभी हुआ ये हम देख लेते हैं। शाहजहां को बंदी बनाने के बाद इसने पिछले वीडियो में हमने देखा था कि इसने कैसे शाहजहां को बंदी बनाया और क्या-क्या चीज़ें इसकी जो पर्सनालिटी थी वो हमने पिछले वीडियो में भी देखा था। अपने फादर के साथ, अपने भाइयों के साथ क्या था इसका, ये सारी चीज़ें हमने पिछले वीडियो में बात करी थी। सो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो ज़रूर देखिएगा। औरंगजेब ने अपने प्रबलतम उत्तराधिकारी की हत्या करने के बाद औरंगजेब का जो राज्याभिषेक होता है ये शाहजहां को बंदी बनाने के बाद 21 जुलाई सोलह सौ अंठावन ईस्वी को हुआ और औरंगजेब को औरंगजेब आगरा के सिंहासन पर बैठा। अब बात करते हैं औरंगजेब के राज्याभिषेक के बारे में। तो शाहजहां को बंदी बनाया इसने और उसके बाद 21 जुलाई सोलह सौ अंठावन ईस्वी को इसका राज्याभिषेक हुआ और ये आगरा के सिंहासन पर बैठा। लेकिन उसका वास्तविक राज्याभिषेक जो है ये हुआ था 5 जून सोलह सौ उनसठ ईस्वी को, 1659 ईस्वी को दिल्ली में। और उसके अवसर पर उसने अबुल मुजफ्फर मोइनुद्दीन मोहम्मद औरंगजेब बहादुर आलमगीर बादशाह गाजी की उपाधि प्रदान की। कुछ ज़्यादा ही छोटा नाम है, है ना।
सो नेक्स्ट देखते हैं औरंगजेब का राजत्व सिद्धांत। इसका राजत्व सिद्धांत क्या था, जहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। औरंगजेब का राजत्व सिद्धांत जो था ये इस्लामी आवरण युक्त था, ये पूरी तरीके से इस्लामी था और हिंदुओं के कट्टर विरोधी थे ये। और इसका मुख्य लक्ष्य जो है ये दारुल हर्ब गैर इस्लामिक देश को दारुल इस्लाम इस्लामिक देश में बदलना था। इस्लाम का समर्थक था ये और औरंगजेब कट्टर सुन्नी मुसलमान था। औरंगजेब ने मुद्राओं पर कलमा खुदवाना बंद करवा, करवा दिया था और उसने नौरोज त्योहार मनाना, तुलादान एवं झरोखा दर्शन भी बंद कर दिया था। उसके दरबार में होली, दीपावली मनाना बंद हो गया था और उसने सोलह सौ उनासी ईस्वी में हिंदुओं पर पुनः जजिया तथा तीर्थ कर जो है ये लगाया था। संगीत का ये पूरी तरीके से विरोधी था अकबर औरंगजेब, माफ कीजिएगा, और दरबार से नाचने गाने वालों को बाहर निकाल दिया गया और संगीत को पूरी तरीके से विरोध किया गया। धार्मिक नीति जो इसकी थी यह कुरान के नियमों को पूर्णतः पालन करता था। जैसा कि हमने देखा कि ये कट्टर सुन्नी मुसलमान था और यह कुरान के नियमों का पूर्णतः पालन करता था। औरंगजेब को जिंदा पीर भी कहा जाता है और औरंगजेब के काल में ही पाटन का सोमनाथ मंदिर, बनारस का विश्वनाथ मंदिर और मथुरा का केशव मंदिर जो है ये तोड़ दिया गया था। ओके, आपने देखा होगा कि विश्वनाथ मंदिर की अभी फिर से मरम्मत हुई है, फिर से उसका जीर्णोद्धार हुआ है, उसको बनाया गया है। औरंगजेब ने राजपूतों के अतिरिक्त अन्य किसी हिंदू जाति को पालकी का उपयोग करने तथा अच्छे हथियार रखने पर रोक लगा दिया था और इसने भांग का उत्पादन बंद करवा दिया था। वो वेश्याओं को देश से बाहर निकलने को कहा, सती प्रथा पर रोक लगवाई थी इसने। और औरंगजेब की धार्मिक नीति के विरुद्ध सबसे पहले किसने विरोध किया तो ये किया जाटों ने। सोलह सौ उनहत्तर ईस्वी में स्थानीय जाटों ने गोकुल के नेतृत्व में विरोध किया। तिलपत के युद्ध में जाट जो है ये औरंगजेब से परास्त हो गए। और इसके बाद हम देखते हैं औरंगजेब के द्वारा समाप्त किए गए कर। समकालीन इतिहासकार खाफी खां अपने ग्रंथ मुंतखब उल लुबाल में लिखते हैं कि शासक बनने के बाद औरंगजेब ने विभिन्न प्रकार के 80 करों को समाप्त कर दिया और उन्हीं 80 करों में राहदारी और पानदारी जो है ये मेन कर थे, इसको आपको याद रखना है। राजा राम से विद्रोह से क्वेश्चंस पूछा जाता है, जो जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं जो भी इम्पोर्टेंट है वो हम यहाँ पे देखते हैं। सोलह सौ छियासी ईस्वी में जाटों ने राजा राम के नेतृत्व में एक पुनः विद्रोह किया।
पहले परास्त हो जाने के बाद सोलह सौ छियासी ईस्वी में जाटों ने राजा राम के नेतृत्व में पुनः विरोध किया और मुगलों से संघर्ष के दौरान राजा राम मारे गए। आगे चलकर जाटों ने नेता चूड़ामन व बदन सिंह के नेतृत्व में अर्थव्यवस्था का लाभ उठाकर आगरा तथा मथुरा पर अधिकार कर लिया और भरतपुर राज्य की नींव रखी। औरंगजेब की मृत्यु जो है ये 1707 ईस्वी में दक्षिण में इसकी दक्षिण में हुई और इसकी मृत्यु जो है दौलताबाद से कुछ दूर इसकी मृत्यु के बाद इसको दफनाया गया। औरंगजेब ने जिस एकमात्र ग्रंथ ग्रंथ को संरक्षण दिया था वह था फतवाए जहानदारी फतवाए जहानदारी। और प्रांतों की संख्या क्या थी इसके शासनकाल में? तो इसके शासनकाल में मुगल प्रांतों की संख्या जो है वो सर्वाधिक थी और 21 थी। मराठों का राजनीति में भाग था इसके शासनकाल में। मराठे जहांगीर के शासनकाल में ही दक्षिण की राजनीति में भाग लेते थे। प्रारंभ में मराठों ने शाह शाहजी के नेतृत्व में अपनी शक्ति को विकसित किया और आगे चलकर शाहजी के पुत्र शिवाजी स्वतंत्र मराठा राज्य के संस्थापक बने। संभाजी की हत्या से रिलेटेड जो फैक्ट्स हैं वो हम देख लेते हैं इस वीडियो में। 1680 ईस्वी में शिवाजी की मृत्यु के बाद उनका पुत्र संभाजी छत्रपति बना और संभाजी ने और संभाजी ने औरंगजेब के विद्रोही पुत्र जो द्वितीय अकबर था उसकी मदद की। औरंगजेब की सेना ने दक्षिण में जाकर संभाजी की हत्या कर दी इसके विरुद्ध में, क्योंकि इसने औरंगजेब के विद्रोही पुत्र की रक्षा की थी और इसकी मदद की थी। संभाजी की हत्या से क्षुब्ध होकर संपूर्ण महाराष्ट्र औरंगजेब के विरुद्ध खड़ा हो गया। अब मराठों की कमान राजा राम ने संभाली थी और 1700 ईस्वी में राजा राम की मृत्यु के बाद उसकी विधवा पत्नी ताराबाई ने अपने अल्पवयस्क पुत्र शिवाजी द्वितीय की संरक्षिका बनकर मराठा नेतृत्व की कमान संभाली थी। औरंगजेब मराठों के विरुद्ध जो है ये असफल रहा था और इसके द्वारा जो महत्वपूर्ण इमारतें बनाई गई है वो हम देखते हैं। औरंगजेब ने दिल्ली के लाल किले में मोती मस्जिद का निर्माण करवाया था। किसने? औरंगजेब ने। उसने औरंगाबाद में अपनी पत्नी राबिया उद दौरानी का मकबरा बनवाया, जिसे दूसरा ताजमहल कहा जाता है। बीबी का मकबरा भी इसे कहा जाता है। फिर इसका सिखों के नौवे गुरु गुरु तेग बहादुर से भी संघर्ष हुआ और गुरु तेग बहादुर की हत्या का बदला लेने के लिए सिखों के अंतिम गुरु गुरु गोविंद सिंह ने मुगलों के संघ, मुगलों से संघर्ष किया और औरंगजेब ने गुरु गोविंद सिंह के विरुद्ध अभियान चलाया। इसने गुरु गोविंद सिंह ने संपूर्ण सिखों को खालसा कहा था इसी शासनकाल में। और इससे रिलेटेड जो अन्य तथ्य है वो हम देखते हैं। औरंगजेब को आलमगीरी प्रथम भी कहा जाता है और यह अरबी, फारसी, तुर्की भाषा का जानकार था। इसके शासनकाल में सबसे ज़्यादा हिंदू सेनापति थे। वैसे ये कट्टर जो है ये सुन्नी मुसलमान था। मुगलों का पतन हुआ इसके शासनकाल के बाद, ये हम आगे की वीडियो में देखेंगे। मैं इससे पहले आपको पहले के वीडियो में लेकर जाना चाहूँगी, जहाँ पे हमने बात करी थी थोड़ी बहुत औरंगजेब के बारे में। जैसे मैंने आपको बताया था कि औरंगजेब ने शाहजहाँ को सोलह ईस्वी में आगरा के किले में नज़रबंद कर लिया था और सत्ता अपने हाथ में ले ली थी, जहाँ पे आठ वर्ष बिताने के बाद सोलह ईस्वी में आ, किसकी मृत्यु हो गई थी? शाहजहाँ की। और मैं आपको एक रोचक तथ्य बताऊं कि शाहजहाँ की पुत्री जहाँ आरा ने अपने पिता की देखभाल की और इसने हर संभव प्रयास किया इस आठ सालों में कि ये औरंगजेब और शाहजहाँ के बीच की जो खटास है उसको दूर कर पाए, जबकि ये पूरी तरीके से नाकाम रही। और इन्होंने जहाँ आरा ने आजीवन विवाह नहीं किया और जब तक इनके पिता जीवित रहे तब तक उनकी देखभाल की और राजमहल से पूरी तरह तरीके से ये अलग हो गई थी। तो हमने ये देखा था और फिर उत्तराधिकार के युद्ध में भी हमने देखा था कि औरंगजेब का क्या रोल था, ये सारी चीज़ें हमने डिस्कस करी थी। सो आप उस वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा। आज का वीडियो बहुत छोटा है लेकिन आपके लिए काफ़ी informative है और कहीं से भी क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। सो, किसी भी पॉइंट को देखने से पहले, किसी भी वीडियो को देखने से पहले आप पेन पेपर लेके बैठिए और जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आपको लगते हैं वो आप नोट डाउन कर लीजिए, ताकि किसी भी एग्जाम से पहले आपके पास एक नोट्स हो और आप उसको पढ़कर जा सकें। आज हमने जो इम्पोर्टेंट चीज़ें देखी हैं औरंगजेब के बारे में कि उसने इसका जो जन्म है वो कहाँ हुआ, तो ये दोहद नामक स्थान पर हुआ जो कि उज्जैन के पास है। 24 अक्टूबर 1618 ईस्वी में हुआ और इसने बहादुर शाह बहादुर की उपाधि धारण की थी। सोलह ईस्वी में बीजापुर तथा सोलह ईस्वी में गोलकुंडा पर मुगल सत्ता की स्थापना की थी। दारा शिकोह की हत्या करवा डाली थी इसने और इसका राज्याभिषेक हुआ था। अपने पिता को आठ साल के लिए इसने नज़रबंद कर दिया था। उसके बाद 21 जुलाई सोलह ईस्वी को इस, इसका राज्याभिषेक हुआ और इसी के साथ उसके बाद दिल्ली में 5 जून सोलह सौ उनसठ ईस्वी को इसका राज्याभिषेक हुआ और इसी अवसर पे इसने अब अबुल मुजफ्फर मुहिउद्दीन मोहम्मद औरंगजेब बहादुर आलमगीर बादशाह गाजी की उपाधि धारण की थी। इसका राजत्व सिद्धांत आप देख लीजिएगा एक बार। ये आ, कलमा खुदवाना इसने बंद करवा दिया था मुद्राओं पर और त्योहार मनाता था, त्योहार सॉरी त्योहार मनाना, तुला दान करना, झरोखा दर्शन बंद करवा दिया। जो भी आ, होली वगैरह जैसी जो त्यौहार मनाए जाते थे, इन सारी चीज़ों को इसने बंद करवा दिया। और संगीत के बिल्कुल खिलाफ था ये, इसने आ, सारे संगीतज्ञ को अपने दरबार से बाहर निकल दिया था और वैश्याओं को इसने देश से निकलने का फरमान जारी किया था। सोलह सौ उनासी ईस्वी में हिंदुओं पर पुनः जजिया तथा तीर्थ कर लगाया था इसने और कौन कौन से कर इसने बंद करवाया जो इम्पोर्टेंट था तो इसने 80 कर बंद करवाया जिसमें पानदारी प्रमुख था और राहदारी प्रमुख था। इसके अगेंस्ट जो जाटों का विरोध हुआ वो आपको देखना है। और औरंगजेब की मृत्यु से रिलेटेड जो फैक्ट्स हमने आज डिस्कस करे हैं वो आपको यहाँ पे बात कर लेनी है। प्रांतों की संख्या जो है वो सर्वाधिक थी जो कि ट्वेंटी वन थी और इसने संभाजी की हत्या कर दी थी। बाद में आ, किसके हाथों में सत्ता गई मराठा सरकार की ये सारी चीज़ें हमने यहाँ पे डिस्कस करी। ओके और लास्टली हमने देखा कि औरंगजेब जो है ये मराठों के विरुद्ध असफल रहा था और इसने जो अपनी वाइफ थी इसकी रबिया उद दौरानी इसका मकबरा बनवाया कहाँ पे? तो इसने औरंगाबाद में अपनी पत्नी रबिया उद दौरानी का मकबरा बनवाया, जो कि कॉपी कह सकते हैं आप ताजमहल का। दूसरा ताजमहल है और बीबी का मकबरा भी इसको कहा जाता है। इसका गुरु तेग बहादुर से संघर्ष आप एक बार और एक बार इसको चेक कर लीजिएगा। जो अन्य महत्वपूर्ण फैक्ट्स हैं वो हमने देखा। अब आगे के वीडियो में हम देखेंगे मुगलों के पतन का कारण, औरंगजेब की मृत्यु के बाद मुगलों का पतन कैसे कैसे हुआ, ये सारी चीज़ें हम आगे के वीडियो में डिस्कस करेंगे। सो I hope ये वीडियो आपको informative लगा होगा। अगर कोई भी कमी नज़र आती है तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। A9 Education family से बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।